हेलो बच्चों, welcome to NEETsarthi and this is Mohit Sharma, biology educator from NEETsarthi Kota. बच्चों आज हम लोग बात करने वाले हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, आर रेगुलेशन ऑफ Kidney Function, यानी हमारा जो किडनी का फंक्शन है बेटा वो किस तरह से रेगुलेट किया जा रहा है। अगर अपन बात करते हैं अपने किडनी के फंक्शन के बारे में, तो इसको रेगुलेट करने के लिए बच्चों कुछ हार्मोन्स का रोल रहता है, यानी कुछ हार्मोन्स के इन्फ्लुएंस में आपका जो किडनी है उसके फंक्शंस को रेगुलेट किया जाता है। उसमें कई अलग-अलग बेटा हार्मोन्स आते हैं, वो आपके किडनी पर एक्ट करते हैं। आपके ब्लड में कुछ हार्मोन्स रहते हैं, वो बेटा क्या करेंगे, आपकी किडनी के फंक्शंस को रेगुलेट करने में हेल्प करेंगे और एक किडनी का जो फंक्शन है उसको मेंटेन करके रखेंगे। जिस तरह से आपकी किडनी को जो फंक्शन करना है उसको वो क्या करेंगे, अब मेंटेन करके रखेंगे और एक बढ़िया व्यवस्थित तरीके से आपकी किडनी का फंक्शन होता रहेगा। इसमें आपको क्या करना है, डिफरेंट डिफरेंट कुछ हार्मोन्स के बारे में जानना है। जैसे आप लोग पहले आपको बताया जाएगा बेटा ADH हार्मोन के बारे में, है ना। इसमें पहला आपका हार्मोन ADH आएगा, तो ADH किस तरह से काम करता है, कहाँ से रिलीज होता है, उसका क्या काम होता है, किस कंडीशन में वो रिलीज होता है, ये सारी बातें करनी है। उसके बाद आप लोगों को बता, बेटा बताया जाएगा, एक सिस्टम के बारे में समझाया जाएगा, है ना। रास मैकेनिज्म नाम का एक टॉपिक आएगा, उसके बारे में आपको समझाया जाएगा। आपका रास मैकेनिज्म भी जो रहेगा वो आपका किडनी पर एक्ट कर रहा होगा, एक मैकेनिज्म रहेगा जिसमें कुछ हार्मोन्स आएंगे बेटा आपके जेजी सेल से कुछ हार्मोन रिलीज हो रहे होंगे, किडनी से आपका कुछ बेटा रेनिन नाम का एक हार्मोन आएगा, अलग अलग हार्मोन्स आएंगे उसमें, और वो एक सिस्टम रहेगा, एक मैकेनिज्म रहेगा, वो भी क्या करेगा, आपके किडनी के फंक्शंस को रेगुलेट करने में हेल्प करेगा। तो इसमें जो सबसे पहला हार्मोन है अपना ADH, उसके बारे में बात करते हैं, यानी स्टार्ट करते हैं बेटा अपना जो है वो ADH से। आपका जो पहला बेटा हार्मोन है जो आपका हेल्प कर रहा है किडनी के रेगुलेशन में, वो है आपका ADH। ADH अगर आपसे सबसे पहले पूछा जाए कि ADH इसकी फुल फॉर्म क्या है, तो आप में से है ना बेटा कई बच्चे जानते होंगे कि ADH की जो फुल फॉर्म है आपकी क्या है बच्चों, एंटी डायूरेटिक हार्मोन है ना। आप लोग क्या लिखते हो इसको, anti diuretic hormone, anti diuretic hormone. ये जो है आपके हार्मोन की क्या है बेटा, बेटा फुल फॉर्म है एंटी डायूरेटिक हार्मोन। यहां आपको एक वर्ड आ रहा है बीच में, है ना, इस हार्मोन के नेम में आपका एक वर्ड आया है, वो है आपका डायूरेटिक। यहां आपने बड़ा चर्चा की डायूरेटिक के बारे में, जो कि एक वर्ड है बेटा डायूरेसिस, ठीक है बेटा। एक्सेस में, एक्सेस में आपकी यूरिन प्रोडक्शन हुआ और यूरिन जाना बेटा, ये क्या कहलाता है आपका डायूरेसिस कहलाता है। यानी डायूरेसिस वो कंडीशन है जिसमें आपके बॉडी के अंदर एक एक्सेस अमाउंट में यूरिन प्रोड्यूस हो रही है और यूरिन को रिलीज किया जा रहा है, ये आपका डायूरेसिस है। अगर आप फिर से इधर देखोगे, इसको आप लोग पूरा फिर से पढ़ोगे एक बार, ये आपको कह रहा है एंटी डायूरेटिक हार्मोन, यानी कि ये आपके डायूरेसिस को बेटा सपोर्ट करने वाला है या फिर उसका ये अपोज करने वाला है। एंटी, एंटी का मतलब क्या बेटा, अगेंस्ट है उसके, ये उसके अपोजिट है, यानी कि जो आपका डायूरेसिस चल रहा है, आपकी बॉडी में से बच्चों जो एक्सेस में यूरिन प्रोड्यूस की जा रही है, जो एक्सेस में यूरिन निकाली जा रही है, ये हार्मोन आएगा और उसका अपोज करेगा। ये कैसे करेगा, है ना, ये मतलब कैसे कर रहा है कि आपका जो यूरिन, आ, एक्सेस में प्रोड्यूस हो रही थी तो ये हार्मोन आया और इसने जो यूरिन कम किया, ये किस तरह से किया बच्चों? ये आपका जो हार्मोन है ADH, ये आपका एक्ट करता है distal part of renal tubules. Distal part of renal tubules मतलब, ट्यूब्यूल्स मतलब आपका डीसीटी, कलेक्टिंग डक्ट, ये हार्मोन आएगा, ये हार्मोन आपके डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट पे बेटा एक्ट करेगा और वहां से वाटर का रीअब्जॉर्प्शन करवाएगा, है ना बच्चों। तो आपके वाटर का रीअब्जॉर्प्शन होगा तो आपकी यूरिन का वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और इस तरह से ये आपकी डाययूरेसिस को प्रिवेंट करेगा। और देखते हैं बच्चों, है ना, अगर बात करें इस हार्मोन के बारे में और बाकी चीजों की कि ये हार्मोन आपका कहां से आ रहा है, किस तरह से आ रहा है, उसके बारे में अगर बात करें तो देखते हैं बेटा ADH जो है आपका, ये ADH आपका सिंथेसाइज किया जाता है हाइपोथैलेमस के द्वारा। यानी अगर ADH के बारे में आप लोग बात करो बेटा तो ये सिंथेसाइज, इनके सिंथेसिस की बात करें तो सिंथेसाइज्ड बाय, सिंथेसाइज्ड बाय हाइपोथैलेमस। आपके ब्रेन में बेटा एक ग्लैंड प्रेजेंट है जिसको आप लोग हाइपोथैलेमस के नाम से जानते हो, और वही हाइपोथैलेमस से जो है बच्चों आपका ये जो है हार्मोन आ, क्या किया जाएगा, सिंथेसिस, सिंथेसिस किया जाएगा इसका। यानी इसका जो प्रोडक्शन चल रहा है वो आपका चल रहा है हाइपोथैलेमस के अंदर, यानी आपके ब्रेन के अंदर हाइपोथैलेमस नाम की एक ग्लैंड प्रेजेंट है बच्चों, जो इस हार्मोन को क्या करेगी, सिंथेस, इसको सिंथेसाइज करेगी। और आपके जो हाइपोथैलेमस से ये हार्मोन बड़ा नर्व्स के थ्रू, न्यूरॉन्स के थ्रू ये ट्रांसपोर्ट किया जाएगा आपके पिट्यूटरी ग्लैंड के लिए, और वहां से इसको रिलीज किया जाएगा। पिट्यूटरी ग्लैंड का भी देखें तो पोस्टीरियर वाला रीजन जिसको आप लोग न्यूरोहाइपोफाइसिस के नाम से जानते हो। तो इस हार्मोन के बेटा क्या हुआ, ये हाइपोथैलेमस में आपका प्रोड्यूस हुआ, हाइपोथैलेमस में आपका सिंथेसाइज किया गया, और हाइपोथैलेमस से ये एक्सोन के थ्रू, न्यूरॉन्स के थ्रू आपका ट्रांसपोर्ट किया गया posterior part of, uh, uh, pituitary gland के लिए, जिसको आप लोग न्यूरोहाइपोफाइसिस के नाम से जान रहे हो। और उसके बाद में पिट्यूटरी ग्लैंड जो है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी रीजन है, वो इसको ब्लड में डालेगा और ब्लड के थ्रू ये जो है आपके टारगेट साइट पे पहुंचा दिया जाएगा। यानी अगर बात करें इसमें कि सिंथेसाइज बाय हाइपोथैलेमस, अगर मैं ये बोलूं कि इसको रिलीज कौन कर रहा है ब्लड में, तो बच्चों इसको रिलीज करने वाली है आपकी पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड, यानी कि released by pituitary, released by posterior pituitary gland बच्चों, यानी कि इसको सिंथेसाइज करेगी आपकी हाइपोथैलेमस और ब्लड में रिलीज करेगी आपकी पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड। अब इसमें ये तो आपकी चर्चा क्लियर है एकदम, यहां तक आप लोग बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट क्लियर हो चुके हैं बच्चों कि अगर आपके सामने एक क्वेश्चन आ रहा है, आपके सामने क्वेश्चन आ रहा है कि आपको किसी ने पूछा कि जो आपका ADH है इसको सिंथेसाइज कौन कर रहा है, आप लोग तुरंत आंसर दोगे कि इसको सिंथेसाइज करने वाली आपके ब्रेन में एक ग्लैंड प्रेजेंट है जिसको आप लोग बच्चों हाइपोथैलेमस के नाम से जानते हो।
अगर आपसे कोई बात पूछता है कि इसको ब्लड में रिलीज कौन कर रहा है, आप लोग तुरंत बोलोगे कि ये जो हार्मोन है बच्चों वो रिलीज किया जा रहा है आपकी पोस्टीरियर पिट्यूटरी यानी कि न्यूरोहाइपोफाइसिस के द्वारा। अगर आपसे कोई पूछता है कि ये सीक्रेट कौन कर रहा है, यानी कि जो आपका ADH हार्मोन है बच्चों इसको सीक्रेट कौन कर रहा है, यानी इसका सीक्रेशन कहां से हो रहा है। अगर आप लोग वर्ड का मतलब समझो, सीक्रेशन, ये ये क्या मतलब है, इसका सीक्रेशन का मतलब क्या है? आप लोग रिलीज कर रहे हो, सिंथेसाइज कर रहे हो, एक आपका सीक्रेट कर रहे हो, आप लोग अलग अलग तीनों वर्ड पढ़ते हो, है ना। आपको कहीं ना कहीं लिखा मिलेगा कि आ, जो हार्मोन है कोई भी सीक्रेटेड फ्रॉम, है ना, कोई भी एक पर्टिकुलर ग्लैंड दे रखी होगी, कभी कभार बोलेगा सिंथेसाइज्ड इन, रिलीज्ड फ्रॉम, तो आप तीनों वर्ड को देखते हो, आप सिंथेसिस भी यूज कर रहे हो, आप रिलीज भी यूज कर रहे हो, आप सीक्रेशन भी यूज कर रहे हो। तो अगर इसका आपका सिंथेसिस आ रहा है तो हाइपोथैलेमस है, अगर इसका आपका रिलीज आ रहा है तो आपका बच्चों क्या है, पिट्यूटरी ग्लैंड है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी। अगर आपके सामने क्वेश्चन आ रहा है कि आपका जो ये हार्मोन है ये सीक्रेट कहां से किया जा रहा है, यानी इसका सीक्रेशन कहां से चल रहा है, तब आप लोग क्या जवाब दोगे, उसको देखते हैं बच्चों, है ना, वर्ड के बारे में, है ना। तो सीक्रेशन का क्या मतलब है, अगर आपका कोई हार्मोन किसी भी पर्टिकुलर सेल के या ग्लैंड के अंदर वो सिंथेसाइज किया जा रहा है और वहां से रिलीज किया जा रहा है, इन दोनों कॉमन टर्म को मिलाकर हम लोग बोलते हैं सीक्रेशन। जैसे आपका कोई भी बच्चों एक, एक सेल था या कोई भी टिश्यू वगैरह, यहाँ आपके किसी भी मटेरियल का, जैसे मैंने बोला सब्सटेंस ए को सिंथेसाइज किया गया और सब्सटेंस ए को यहाँ पर सिंथेसाइज करके रिलीज कर दिया गया ब्लड में, ठीक है बच्चों। यहाँ आपने क्या किया, एक को सिंथेसाइज किया और इसको रिलीज कर दिया किसमें, ब्लड में इसको रिलीज कर दिया। तो आपने जब इसको सिंथेसाइज किया पहले बच्चों, आपने इसको सिंथेसाइज किया, उसके बाद में आपने इसको रिलीज किया, तो ये जो सिंथेसिस और रिलीज दोनों कॉमन टर्म मिलाकर बनते हैं आपके सीक्रेशन। बच्चों आप लोग दोनों को मिलाकर क्या बोलोगे, सीक्रेशन बोलोगे। लेकिन अगर आप लोग ADH हार्मोन की बात कर रहे हो, अगर ADH हार्मोन में आप लोग देखो तो इसको बनाने वाली आपकी हाइपोथैलेमस है, यानी आप लोग इसको सीखा, अगर बोलोगे कि सिंथेसिस कौन कर रहा है इसका, तो आप जवाब दे रहे हो हाइपोथैलेमस। आपको रिलीज करने वाला इसके लिए मिल रहा है पोस्टीरियर पिट्यूटरी, यानी एक ऐसा हार्मोन आ गया ये जिसके लिए सिंथेसिस की साइट अलग है और रिलीज करने वाला कोई और है। और अगर यहां वर्ड आ गया सीक्रेशन, तो फिर आप लोग क्या बोलोगे? अगर इसमें देखो तो आपको दोनों टर्म्स देखने को मिलते हैं बेटा, दो स्टेटमेंट देखने को मिलते हैं। जैसे कोई ना कोई आपको बोल देगा कि ADH is secreted by posterior pituitary gland, है ना बेटा, यानी कि ये जो है वो आपका पोस्टीरियर पिट्यूटरी से सीक्रेट किया जा रहा है। कहीं ना कहीं आपको लिखा मिल जाएगा कि ADH is secreted by hypothalamus, यानी कि इसको जो सीक्रेट करने वाली ग्लैंड है बच्चों वो आपकी हाइपोथैलेमस है। अब इनमें दोनों दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है, सीक्रेटेड बाय हाइपोथैलेमस या फिर secreted by posterior pituitary gland. अगर आप लोग दोनों दोनों स्टेटमेंट को इंडिपेंडेंटली देख रहे हो बच्चों, आपको कहीं मिल रहा है कि, आ, secreted by posterior pituitary, secreted by hypothalamus, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, अपनी जगह पर दोनों स्टेटमेंट सही है। आप लोग बच्चों ये भी बोलोगे कि सीक्रेटेड बाय पोस्टीरियर पिट्यूटरी, तो ये कोई गलत नहीं है। अगर आप लोग बोल रहे हो कि सीक्रेटेड बाय हाइपोथैलेमस, तो ये भी गलत नहीं है। अगर आपके एग्जाम में कहीं स्टेटमेंट आ रहा है, आपके एग्जाम में अगर ये स्टेटमेंट आ रहा है कि आपका जो, आ, ADH है बच्चों ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी से सीक्रेट किया जा रहा है, ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है? बिल्कुल ट्रू है, आपको बिल्कुल यस करके आना है। अगर आपके सामने बड़ा क्वेश्चन स्टेटमेंट आ रहा है क्वेश्चन में कि जो आपका ADH है वो सीक्रेटेड, सीक्रेट हो रहा है बच्चों हाइपोथैलेमस से, तो आपको स्टेटमेंट करेक्ट मानना है या फिर इनकरेक्ट, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि अगर इंडिपेंडेंटली जब भी दोनों स्टेटमेंट आ रहे हैं तो आप लोग दोनों को करेक्ट मानो, ठीक है बच्चों। आपका ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी वाला भी सही माना जाएगा और हाइपोथैलेमस वाला भी सही माना जाएगा। लेकिन अगर कभी ना कभी, कभी अगर जीवन में ऐसी दुर्घटना होती है कि आपके सामने दोनों स्टेटमेंट आ गए, चलो मान के चलो कल को पेपर में क्या हुआ, आपके सामने दोनों स्टेटमेंट आ जाते हैं, एक स्टेटमेंट देके रखा है कि ADH is secreted by hypothalamus, अगला स्टेटमेंट देके रखा है कि, अ, ADH is secreted by posterior pituitary gland, और दोनों में से आपको कोई एक ही स्टेटमेंट चूज करना है। अगर दोनों इंडिपेंडेंटली रखे हुए हैं स्टेटमेंट तो आपको दोनों सही मानने, मानने हैं। हम भी बोलते हुए कहा, मतलब बिना सोचे समझे बोल देते हैं ना, कभी कभार बोल देते हैं ADH is secreted by hypothalamus, कभी कभार बोल देते हैं सीक्रेटेड बाय पोस्टीरियर पिट्यूटरी। तो जब तक दोनों इंडिपेंडेंट हैं अपनी जगह सही है, लेकिन अगर कभी ऐसा बोला जाता है कि दोनों में से कोई एक ही चूज करना है, तब क्या करोगे, सीक्रेटेड बाय पोस्टीरियर पिट्यूटरी या फिर सीक्रेटेड बाय हाइपोथैलेमस। तो इस कंडीशन में आपका जो जवाब जाएगा बच्चों वो जाएगा सीक्रेटेड बाय हाइपोथैलेमस, क्योंकि बच्चों इसको बनाने वाला कौन था? ये हार्मोन जब भी मान के चलो कोई भी चीज है तो उस पर बेटा वो चीज, उस पर किसका हक होगा, जिसकी वो चीज है। ऐसे ही अगर आप लोग देख रहे हो ADH को, तो ADH पर मालिकाना अधिकार किसका है, आपके हाइपोथैलेमस का। इसको बनाने वाली ग्लैंड आपकी हाइपोथैलेमस है। अरे भाई हाइपोथैलेमस ने उसको बनाया, पिट्यूटरी के पास क्या है, वहाँ से आकर थोड़ी बहुत के लिए रुका, थोड़ी देर के लिए रुका और उसके लिए, उसके लिए बाद निकल लिया। यानी कि पिट्यूटरी का काम है जरा से टाइम के लिए इसको स्टोर करना, लेकिन इसका जो बड़ा सिंथेसिस हुआ है और जहाँ से ये आ रहा है वो इसका हाइपोथैलेमस है। तो अगर आपके लिए कभी ना कभी भी अगर आपके सामने दोनों स्टेटमेंट आती हैं कि ADH सीक्रेट कहाँ से हो रहा है और आपको एक ही, एक ही चूज करना है, तो आपको बेटा जो आंसर देना है वो देना है, आ, ADH is secreted by hypothalamus. बहुत बढ़िया। अभी बच्चों कर क्या रहा है ना, चलो इसके बारे में आगे देखते हैं। जैसे ADH जो है बेटा, इसका नाम था एंटी डाययूरेटिक हार्मोन। तो एंटी डाययूरेटिक हार्मोन होने के बाद में इसमें क्या हुआ बच्चों, ये आपके डाययूरेसिस यानी कि जो एक्सेसिव, अ, यूरिन का प्रोडक्शन था या फिर लॉस था, जिसको आप लोग डाययूरेसिस कह रहे थे, उसको ये क्या कर रहा है, उसको ये प्रिवेंट कर रहा है, उसको ये बचा रहा है, है ना बच्चों। तो ज-, अब मैं बोल रहा हूं कि ये ADH आपका कब आएगा ब्लड में, यानी कि ये सीक्रेट कब होगा। इसने क्या किया, ये क्या करेगा बच्चों, आपके डीसीटी में और कलेक्टिंग डक्ट में जाएगा, वहां से वाटर का रीएब्जॉर्प्शन करवाएगा, वहां से वाटर वापस लेकर आएगा यूरिन में से और आपके ब्लड में डाल देगा। तो अगर इस कंडीशन के बारे में आपसे बात करूं, मैं आपसे पूछूं कि ADH आपके ब्लड में कब आएगा, उसके लिए अलग-अलग कंडीशन है। पहला मैं बोल रहा हूं कि जब आपके ब्लड में वाटर की कमी है। सेकंड स्टेटमेंट हो सकता है कि जब आपके ब्लड में, आपकी बॉडी में बेटा excessive amount of water present है, या फिर जितना वाटर, आ, मतलब आपके, आ, जो नॉर्मल अमाउंट है वाटर की उतनी प्रेजेंट है, तो आपका ADH कब आएगा? हाँ जी, बहुत बढ़िया। आपका जो ADH आएगा ब्लड में बच्चों, वो तब आएगा जब आपके ब्लड में जो वाटर की अमाउंट है वो एक लिमिट से कम हो गई है, यानी कि आपके, आ, जो बेटा आपकी बॉडी के अंदर sufficient amount of water present नहीं है, तब आपके क्या होगा, आपकी बॉडी में सीक्रेट किया जाएगा कौन, ADH. और ADH आकर अपने, आ, डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट से क्या करेगा, वाटर का रीएब्जॉर्प्शन करेगा और आपकी बॉडी का जो ब्लड का वॉल्यूम है उसको नॉर्मल कर देगा और उसका क्या कर देगा, बीपी इंक्रीज हो जाएगा। जैसे अगर देखें इसमें क्या हुआ, अगर मान के चलो बच्चों आपकी बॉडी में वाटर की हुई कमी, ये सीक्रेट हुआ कैसे, जैसे ही आपकी बॉडी में, अ, वाटर की कमी हुई, आपने बोला कि बॉडी में, अ, एक नॉर्मल अमाउंट ऑफ अमाउंट से वाटर कम होगा तो हम लोग ADH को सीक्रेट करवाएंगे, ADH जो है ब्लड में आएगा और वो जो है बच्चों काम करना स्टार्ट कर देगा। तो ADH को पता कैसे चल रहा है, ग्लैंड्स को पता कैसे चल रहा है कि बॉडी में वाटर की कमी हो चुकी है, तो ADH को डालो, और फिर कैसे काम करके ला रहा है बच्चों, उसके बारे में देखते हैं। आपके जो ये ADH का जो सीक्रेशन है वो होगा बच्चों आपके, आ, ऑस्मोलैरिटी के बेसिस पे। आपकी जो, आ, बॉडी का जो ऑस्मोलैरिटी है, है ना, ऑस्म-, जो है आपकी बच्चों, अगर आपकी इसकी वैल्यू की बात करें, आपकी बॉडी की जो ऑस्मोलैरिटी है वो नॉर्मल रहती है आपकी 300, है ना बच्चों, 300, अ, मिली ऑस्मोल पर लीटर, ये आपकी जो बॉडी है इसका नॉर्मल, अ, ऑस्मोलैरिटी है, है ना, ठीक है बच्चों। अगर आपकी बॉडी में, अ, पानी की कमी होती है, आप लोगों ने बोला कि, अ, पानी में क्या, क-, कल को बॉडी में क्या हुआ बच्चों, पानी की कमी हुई, यानी कि जो एक नॉर्मल अमाउंट थी वाटर की उससे वाटर जो है डिक्लाइन कर गया और थोड़ा सा बॉडी का, थोड़ा, थोड़ा सा वाटर की बॉडी में क्या हो गई, कमी हो गई। अगर बॉडी के अंदर पानी की कमी हुई तो आपका क्या होगा, ब्लड गाढ़ा होता जाएगा। यानी कि अगर पानी की कमी हो रही है आपकी यूरिन की तरफ, देखो जैसे मैं यहां बनाऊं, ये, आ, आपके नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश करें यहाँ थोड़ा सा, तो ये आपका रहेगा बोमेन्स कैप्सूल बच्चों, ये आपका डीसीटी, ये आपका लूप ऑफ, हाँ, पीसीटी, उसके बाद लूप ऑफ हेनले, उसके बाद डीसीटी और ये आपका कलेक्टिंग डक्ट, है ना बच्चों। तो अब इसमें क्या रहेगा कि अगर आपका जो है excessive amount of, amount of urine का प्रोडक्शन हो रहा है और यहां से एक्सेसिव लॉस हो रहा है वाटर का, तो अगर आपके यूरिन के थ्रू बॉडी में से बच्चों डायरेसिस की कंडीशन में बॉडी से क्या हो रहा है, आपके वाटर का लॉस होता जा रहा है, और अगर बॉडी से वाटर का लॉस हो रहा है तो आपका जो ब्लड का वॉल्यूम है वो कम होगा कि ज्यादा होगा। अरे बच्चों इधर देखो क्या चल रहा है, आपका यहां से ब्लड निकल रहा था, आपके ब्लड से फिल्ट्रेट फॉर्मेशन हुआ, यानी कि प्लाज्मा, प्लाज्मा जो है बच्चों वो फिल्ट्रेट, फिल्टर, फिल्ट्रेट हुआ है ना, उससे फॉर्मेशन हुआ फिल्ट्रेट का, प्लाज्मा फिल्टर हुआ और प्लाज्मा के फिल्टर होने के बाद यहाँ फिल्ट्रेट फिल्ट्रेट का फॉर्मेशन हुआ और उस फिल्ट्रेट में आपके एक्सेसिव अमाउंट ऑफ वाटर का क्या हुआ, लॉस हुआ। तो अगर आपका एक्सेसिव अमाउंट ऑफ वाटर का लॉस हो रहा है बॉडी में से, तो आपका जो ब्लड का वॉल्यूम है बच्चों वो क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। और अगर आपके बॉडी में ब्लड का वॉल्यूम कम हो रहा है तो उसके जो ऑस्मोलिटी है, उसका जो ऑस्मोटिक कंटेंट है वो क्या हो जाएगा बच्चों, वो आपका इंक्रीज हो जाएगा। यानी कि जब आपके वॉल्यूम कम हो रहा है, एक्सेसिव अमाउंट ऑफ वाटर का लॉस हो रहा है डायरेसिस के थ्रू और एक्सेसिव अमाउंट ऑफ वाटर का लॉस हो रहा है, तो वाटर की वॉल्यूम कम हुआ लेकिन उसकी ऑस्मोलिटी जो है वो इंक्रीज हो गई। और जैसे ही आपकी बॉडी की जो ऑस्मोलिटी थी उसकी नॉर्मल नॉर्मल वैल्यू थी बच्चों 300 मिली ऑस्मोल पर लीटर, लेकिन जैसे ही आपका वॉल्यूम कम हुआ और ऑस्मोलिटी इंक्रीज हुई, जैसे ही आपकी बॉडी की ऑस्मोलिटी 300 से ऊपर जाएगी, आपके जो है बच्चों हाइपोथैलेमस के अंदर पता चलेगा, आपकी जो हाइपोथैलेमस थी वहां प्रेजेंट थे आपके रिसेप्टर, जिनको आप लोग नाम दे रहे हो ऑस्मो रिसेप्टर बच्चों। जैसे ही आपका ऑस्मोलिटी जो है 300 से ऊपर गई तो आपके ब्रेन के अंदर हाइपोथैलेमस में प्रेजेंट ऑस्मो रिसेप्टर तुरंत एक्टिवेट होंगे और वहां से जब ब्लड पास कर रहा था, आपका ब्लड पास कर रहा है ब्रेन से, वहां आपके रिसेप्टर प्रेजेंट है। जैसे मान के चलो यहां से आपका ब्लड गया, ये आपका रिसेप्टर है, और जैसे ही रिसेप्टर पे आपका ब्लड आया और इसको पता चला ऑस्मो रिसेप्टर को कि भाई जो ब्लड की ऑस्मोलिटी है वो क्या हो चुकी है, वो इंक्रीज हो चुकी है। और जैसे ही ब्लड की ऑस्मोलिटी इंक्रीज होने की खबर मिलती है हाइपोथैलेमस को, ये वहां के आपके रिसेप्टर एक्टिवेट होंगे और रिसेप्टर एक्टिवेट होते ही हाइपोथैलेमस से बच्चों सीक्रेट करवाना स्टार्ट करेंगे, सिंथेसिस करवाएंगे ADH हार्मोन। उसके बाद में आपका ADH पहुंचाया जाएगा बच्चों कहां पर, आपका ADH जाएगा पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड पे, और पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज होने के बाद में ब्लड में डाल दिया जाएगा और ब्लड के थ्रू बच्चों वो आपका जाएगा किडनी के पास, distal part of renal tubule यानी कि डीसीटी एंड कलेक्टिंग डक्ट, और वहां जाके वाटर का रीएब्जॉर्प्शन करवाएगा। और जैसे ही बॉडी में आपके वाटर का रीएब्जॉर्प्शन स्टार्ट होगा, ADH आया, ADH क्या करेगा बच्चों, जैसे ही डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट पर आएगा तो डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट पर आकर इनकी वाटर के लिए परमिएबिलिटी को इंक्रीज कर देगा। यानी ADH के इन्फ्लुएंस में क्या हुआ बच्चों, आपके डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट की जो परमिएबिलिटी थी वाटर के लिए वो इंक्रीज हो गई। और जैसे ही आपकी परमिएबिलिटी इंक्रीज हुई, आपका वाटर बाहर निकलना स्टार्ट हो गया और वाटर का हुआ रीएब्जॉर्प्शन। और जैसे ही वाटर का रीएब्जॉर्प्शन हुआ, आपका जो ब्लड में वाटर का एक्सेस, एक्सेसिव लॉस होने के कारण जो ब्लड का वॉल्यूम कम हुआ था, तो रीएब्जॉर्प्शन के बाद में आपके ब्लड का वॉल्यूम बढ़ता जाएगा, यानी कि आपका जो बच्चों ब्लड का जो है वॉल्यूम बढ़ जाएगा। और वॉल्यूम बढ़ने के बाद में उसकी ऑस्मोलिटी जो है 300 पर आ जाएगी और आपके हाइपोथैलेमस में जो रिसेप्टर एक्टिवेट हुए थे वो फिर से डीएक्टिवेट होंगे और आपके ADH का जो सीक्रेशन है बच्चों वो बंद कर दिया जाएगा। यानी कि यहाँ हमने देखा कि जो ADH का सीक्रेशन है वो किस पे डिपेंडेंट है बच्चों, वो आपकी ब्लड की ऑस्मोलैरिटी पे डिपेंडेंट है। यानी जैसे ही ब्लड की ऑस्मोलैरिटी चेंज होगी आपके ऑस्मो रिसेप्टर एक्टिवेट होंगे और वो आपका क्या करवाएंगे, सिंथेसिस करवाएंगे ADH की, और वो ब्लड में उसको सीक्रेट करवा देंगे। अगर बात करें इसके आगे की बच्चों, तो आपका ADH जो था एक तो ये काम कर रहा था, इसने क्या किया, आपके डीसीटी कलेक्टिंग डक्ट पर आकर रीएब्जॉर्प्शन करवाया। लेकिन अगर देखो कि आपका जो है बच्चों इसमें क्या चल रहा था, एक्सेसिव लॉस हो रहा है ब्लड का, सॉरी वाटर का एक्सेसिव लॉस हो रहा है, आपके वाटर का कंटेंट कम हुआ। अब उसके बाद में ऑस्मो रिसेप्टर एक्टिवेट हो रहे हैं, एक्टिवेट होकर ADH का सिंथेसिस करवा रहा है, फिर वो जा रहा है, है ना। तो ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है बच्चों, है ना। रीएब्जॉर्प्शन के थ्रू जब आपके ब्लड का जो है वॉल्यूम बढ़ाया जाएगा तो वो एक थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस रहेगा और इसमें क्या करेगा, आपका थोड़ा सा टाइम ज्यादा लग रहा है। अगर मैं पूछूं कि अगर आपके जो ब्लड में बच्चों जो ऑस्मोलैरिटी जो इंक्रीज हुई थी, या फिर बोलो कि जो ब्लड का वॉल्यूम कम होता जा रहा है, अगर ब्लड का वॉल्यूम कम हो रहा है तो आपका बीपी भी कम हो रहा है, आपका ब्लड प्रेशर भी कम हो रहा है। अगर क्या हुआ, आपका ब्लड का वॉल्यूम कम हुआ, आपका बीपी कम हुआ, तो ये तो आपका लॉन्ग मतलब टाइम कंज्यूमिंग है बेटा, है ना। अगर आपको ये इमीडिएटली इफेक्ट चाहिए, कोई आपको कोई एक ऐसा तरीका चाहिए कि जैसे ही आपका बच्चों ब्लड में क्या हो रहा है, ब्लड का वॉल्यूम कम हो रहा है, तो एक इमीडिएट इफेक्ट आए और आपके ब्लड का जो वॉल्यूम है उसको भी इंक्रीज कराए और जो है उसका बच्चों प्रेशर बढ़वा दे, ब्लड का प्रेशर बढ़वा दे, तो उसके लिए क्या रहेगा, उसके लिए बच्चों आपके ADH का अगला रहता है, एक और तरह से वो काम करता है, यानी ADH का दूसरा इफेक्ट है बच्चों। एक तो ये हुआ आपका रीअब्जॉर्प्शन करवाएगा, उसके अलावा आपका ADH क्या करेगा, आपकी ब्लड वेसल्स को बेटा कॉन्ट्रैक्ट करवाएगा, यानी इसका होता है contractory effect on blood vessels. अब आपका क्या हुआ, ADH आया, आपका बीपी कम हो चुका था बच्चों, अब जैसे ही बीपी कम हुआ ऑस्मोलैरिटी आपकी इंक्रीज हुई, आपका ADH आया, ADH ने क्या किया, अपना कॉन्ट्रैक्टरी इफेक्ट दिखाया ब्लड वेसल्स के ऊपर और इसने ब्लड वेसल्स को प्रेस करना स्टार्ट किया। अगर ये कॉन्ट्रैक्टरी इफेक्ट है मतलब क्या, ब्लड वेसल को क्या करेगा, प्रेस करेगा कि डायलेट करेगा? हाँ जी, ये ब्लड वेसल्स को प्रेस करेगा। तो इसने आपके ब्लड वेसल्स को प्रेस किया और ब्लड वेसल्स को प्रेस होते ही आपका बीपी तेज हो गया, यानी कि जो आपका बीपी है वो इंक्रीज हो जाएगा, यानी आपका ADH जो है आपके बीपी को इंक्रीज करने में हेल्प कर रहा है, इंक्रीज मतलब मेंटेन करने में हेल्प कर रहा है, जो आपका कम हो चुका था उसको इंक्रीज करके एक नॉर्मल लेवल पर लेके आ रहा है। ये काम भी कौन कर रहा है, आपका ADH कर रहा है। और अगर आपके ADH का बच्चों काम था ब्लड वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करवाना, इसका इफेक्ट था ब्लड वेसल्स को प्रेस करना, उसी के बेसिस पे इसका सेकंड नाम दिया गया और इसीलिए आप लोग इसको वैसोप्रेसिन के नाम से भी बुलाते हो। यानी कि जो बच्चों आपका ADH है ये आपका वैस, आपको जो है बच्चों वैसोप्रेसिन के नाम से भी जाना जाएगा। और वैसोप्रेसिन आपने इसको क्यों बोला, क्योंकि ये अपना जो है ब्लड वेसल्स पर दिखा रहा है कॉन्ट्रैक्टरी इफेक्ट, ब्लड वेसल्स को प्रेस कर रहा है, उनको कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है और बीपी इंक्रीज कर रहा है। बीपी कैसे, आपका बीपी क्या है, क्या है आपका बीपी? आपका जो ब्लड फ्लो कर रहा है, आर्टरीज में जो ब्लड फ्लो कर रहा है, अब जो आर्टरी है बेटा, आपकी जो ब्लड वेसल है, इसमें जो ब्लड फ्लो कर रहा है और ब्लड जो है बच्चों जो आर्टरी की वॉल्स पे प्रेशर लगा रहा है, वो प्रेशर ही तो ब्लड प्रेशर है। यानी कि बच्चों जो pressure exerted by the blood on the walls of artery known as blood pressure, यानी आपके ब्लड के द्वारा जो आर्टरी की वॉल्स पे प्रेशर जनरेट किया गया वही ब्लड प्रेशर है। और अगर आपके आर्टरीज को बच्चों प्रेस किया जाएगा, उनको कॉन्ट्रैक्ट किया जाएगा, तो क्या ये रफ्तार से भगना स्टार्ट करेगा? आपका जो ब्लड है बच्चों ज्यादा प्रेशर एग्जर्ट करेगा और ज्यादा प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है मतलब बोल दो कि बीपी आपका हाई हो चुका है, यानी कि बीपी आपका बढ़ते बढ़ते जो नॉर्मल उसकी अमाउंट थी वहां आ गया है, वो नॉर्मल कंडीशन पर आकर रुक गया है। बोलो क्लियर है कि नहीं है? आगे चलते हैं, ठीक है बच्चों। ये आपके ADH का जो है इफेक्ट था, है ना बच्चों। अब इसमें क्या हुआ कि आपका देखो है ना कहां से स्टार्ट हुई, आपका क्या हुआ बच्चों, आपका जो है ऑस्मोलिटी इंक्रीज हुई, आपकी बॉडी में जो है वाटर का हुआ अमाउंट कम, यानी कि डेफिशिएंसी ऑफ वाटर है ना, लो वाटर कंटेंट बोल दो, चलो लो वाटर है ना, H two O content in body, in body आपके बॉडी में क्या हुआ बच्चों, पानी की कमी हुई। और जैसे ही आपकी बॉडी में पानी की कमी हुई तो आपका ब्लड गाढ़ा होता गया, यानी इसकी ऑस्मोलिटी, ऑस्मोटिक जो कंटेंट था वो बेटा इंक्रीज होता गया। इसकी वजह से क्या हुआ बच्चों, आपके ब्लड की ऑस्मोलिटी जो है वो इंक्रीज हो गई, osmolarity of, osmolarity of blood increase, ये जो है बच्चों क्या हुआ आपका इंक्रीज हुआ। और जैसे ही आपके ब्लड की ऑस्मोलिटी इंक्रीज हुई, यानी कि आपकी 300 से ऊपर गई, आपकी ऑस्मोलिटी को इंक्रीज होते ही आपके हाइपोथैलेमस में क्या एक्टिवेट हुए, आपके ऑस्मोरिसेप्टर, यानी कि जो बच्चों ये जो आपकी ऑस्मोलिटी थी, इस ऑस्मोलिटी ने क्या करवाया, इस ऑस्मोलिटी ने आपके हाइपोथैलेमस में ऑस्मोरिसेप्टर को एक्टिवेट कर, कर, करवा दिया। यानी ऑस्मोलिटी इंक्रीज होने की वजह से क्या हुआ, osmoreceptors, osmoreceptors get activated, get activated, यानी कि आपके जो बच्चों ऑस्मोरिसेप्टर थे वो एक्टिवेट होंगे। और आपके जो ऑस्मोरिसेप्टर एक्टिवेट हुए हाइपोथैलेमस में, ये क्या करेंगे बच्चों, ये आपका ADH रिलीज करवाएंगे। ये क्या करवाएंगे आपका, एक तो बच्चों ये आपका ADH रिलीज करवाएंगे, और ये ADH क्या करेगा, आपका ये जो ADH रिलीज हुआ है, ये ADH बच्चों आपका ये जो ADH रिलीज हुआ है, ये ADH आपका डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट पर एक्ट करेगा और वहां से वाटर का रीएब्जॉर्प्शन करवाएगा। यहां से क्या हुआ बच्चों, ये आपका ADH आया डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट पर, और यहां इसने क्या करवा दिया, वाटर का रीएब्जॉर्प्शन करवा दिया। और ये जो वाटर का रीएब्जॉर्प्शन हो रहा है बच्चों आपके ADH के प्रेजेंस में, क्या इसी को आप लोग कह रहे थे कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन, यानी कि आपके ADH ने क्या करवाया बच्चों, कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन करवाया। और कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन करवाने की वजह से आप में क्या हुआ, यहां से यूरिन में से जो एक्सेसिव, अ, वाटर का लॉस हो रहा था वो वाटर आपका यूरिन में से निकाल के फिर से कहां डाल दिया गया, फिर से ब्लड में डाल दिया गया, और आपके जो ब्लड का वॉल्यूम कम था वो इंक्रीज हो गया, और वो इंक्रीज हुआ तो आपकी ऑस्मोलिटी बच्चों 300 पर आ गई फिर से, और जैसे ऑस्मोलिटी बराबर हुई आपके रिसेप्टर डीएक्टिवेट हुए, रिसेप्टर डीएक्टिवेट होते ही आपका क्या हुआ बच्चों, ब्रेन में आपके हाइपोथैलेमस ने ADH सिंथेसाइज करना बंद कर दिया और ADH जो है उसका इफेक्ट कम होता जाएगा। ये था आपके ADH का पहला तरीका। अगर इसमें बात करूं और ये कैसे काम कर रहा है, जैसे आपके बच्चों ADH आपका एक तो सेकंड तरह से देखें तो ये क्या कर रहा है, आपके ब्लड वेसल्स को प्रेस करके भी बीपी बढ़वाएगा। एक तो बच्चों आपका ये है। अब इसके अलावा क्या होता है, एक तो आपके जो ऑस्मो रिसेप्टर थे बच्चों ये भी आपके दो तरह से काम करने वाले हैं। एक तो ऑस्मो रिसेप्टर ने क्या किया, जैसे आपके ऑस्मो रिसेप्टर एक्टिवेट हो रहे हैं वो हाइपोथैलेमस में क्या करवा रहे हैं, ADH का सिंथेसिस। लेकिन ये जो ADH का सिंथेसिस है बच्चों ये भी एक टाइम, इसमें टाइम लग रहा है, सीधी सी बात है टाइम लगेगा बच्चों, है ना, सिंथेसाइज होके ब्लड में जाएगा, रीअब्जॉर्प्शन करवाएगा, बीपी वगैरह इंक्रीज होगा। इसमें थोड़ा सा एक और अलग तरीका अपनाया जाता है, है ना बच्चों। इसमें क्या होता है कि आपका जो ऑस्मो रिसेप्टर है ये आपके हाइपोथैलेमस को एक्टिवेट करेंगे, और आप लोग जानते हो कि आपकी बॉडी में जो आपका हंगर एंड थर्स्ट का जो सेंटर है, आपके भूख प्यास का जो सेंटर है वो क्या है, वो भी हाइपोथैलेमस है। तो जैसे ही बच्चों आपकी बॉडी में क्या हुआ, आपकी बॉडी में जैसे ही बच्चों क्या हुआ, आपका ऑस्मोलिटी इंक्रीज हुई, तो इंक्रीज होते ही आपका ADH क्या करेगा, सॉरी आपके ऑस्मोलिटी को इंक्रीज होते ही ऑस्मो रिसेप्टर आपके एक्टिवेट होंगे, और ऑस्मो रिसेप्टर एक्टिवेट होते ही आपके हाइपोथैलेमस के अंदर क्या करेंगे, वो थर्स्ट सेंटर को एक्टिवेट कर देंगे, और थर्स्ट सेंटर जैसे ही एक्टिवेट होगा आपको प्यास लगने लगेगी। आपको प्यास लगी, आपने पानी देखा इधर उधर, जैसे ही आपको पानी मिला आपने पानी पिया, तो बॉडी के अंदर जो ब्लड का वॉल्यूम कम हो चुका था पानी के लॉस की वजह से, तो जैसे ही आपने पानी पिया वो वॉल्यूम फिर से इंक्रीज हुआ और आपकी ऑस्मोलिटी बराबर हो गई। तो बच्चों आपका ये क्या करेगा, ऑस्मो रिसेप्टर एक तो हाइपोथैलेमस में ये क्या करवाएगा बच्चों, आपके ADH को सिंथेसाइज करवाएगा, और सेकंड जो है थर्स्ट सेंटर को भी एक्टिवेट करवाएगा। लेकिन अपन इधर क्या देख रहे हैं, हार्मोन का रोल देख रहे हैं, तो इसके बारे में चर्चा करते हैं, ठीक है बच्चों। आपका ये ADH आया, ADH ने क्या किया, रीएब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर करवाया, तो इसने क्या किया बेटा, ये एंटी डाययूरेटिक की तरह काम किया इसने, है ना। आपके ये क्या एक्सेसिव अमाउंट ऑफ वाटर के लॉस हो रहा था, ये क्या कहला रहा था, ये आपका डाययूरेसिस कहला रहा था, और जो ADH ने आकर उसको रोक दिया, इसने उसको रोका, इसने बोला कि भाई चलो ये जो डीसीटी यूरिन के थ्रू जो जा रहा है उसको तो मैं देख लूंगा, उसकी चिंता करने वाली बात नहीं है, यानी कि आपकी यूरिन में तो जरा सा भी पानी मैं एक्स्ट्रा नहीं जाने दूंगा, मैं उसको रीअब्जॉर्ब करके सारा का सारा पानी ले आऊंगा, आपकी बॉडी में जो वॉल्यूम कम हुआ है इसको इंक्रीज करवा दूंगा, आपकी ऑस्मोलिटी बच्चों जो बढ़ती जा रही है उसको कम कर दिया जाएगा। ये सारा काम जो था आपके ADH के द्वारा किया गया। लेकिन आपके जीवन में कुछ ऐसे सब्सटेंस भी होते हैं जो आपके ADH के इस काम को पसंद नहीं कर रहे हैं, और वो क्या करेंगे, आपके इस ADH के जो आपका ADH का सीक्रेशन है उसको सप्रेस कर देंगे। बच्चों क्या हुआ, आपने कुछ ऐसे सब्सटेंस का इंटेक किया बॉडी के अंदर जो क्या कर रहे हैं, आपके ADH को सप्रेस कर रहे हैं। जैसे आप लोग देखो टी, कॉफी है ना, अल्कोहल, कोल्ड ड्रिंक्स है ना बच्चों। तो इनमें क्या, इनमें जैसे कॉफी में आपका कैफीन रहता है, है ना, आपका अल्कोहल तो खुद ही एक डाययूरेटिक सब्सटेंस है। तो बच्चों अब ये ऐसे सब्सटेंस थे जिन्होंने आपके ADH को सप्रेस करवा दिया। आपका ADH क्या कर रहा था? आपका ADH बच्चों डाययूरेसिस को प्रिवेंट कर रहा था या उसको करवा रहा था, डाययूरेसिस को अपोज कर रहा था, या बच्चों उसको, आ, उसके अगेंस्ट था, या फिर उसके साथ उसके अलोंग था, है ना बच्चों। क्या कर रहा था आपका जो ADH? आपके ADH का काम था डाययूरेसिस को प्रिवेंट करवाना। जो आपकी डाययूरेसिस हो रही थी, जो आपका extra amount of water loss हो रहा था, उसको रोकना, इसलिए आपने इसको बोला एंटी डाययूरेटिक हार्मोन। लेकिन जो सब्सटेंस आपके ADH को सप्रेस कर रहे हैं, क्या वो भी आपके, आ, डाययूरेसिस को प्रिवेंट कर रहे हैं? जी बिल्कुल नहीं कर रहे। उन्होंने आपके ADH को बंद कर दिया। आपका ADH जो वाटर को वापस ला रहा था ब्लड में, वो अब नहीं आ रहा, ADH नहीं आ रहा, तो आपका वाटर निकल रहा है बाहर। अगर यूरिन के थ्रू एक्सेसिव अमाउंट में वाटर का लॉस हो रहा है, यानी आपकी डाययूरेसिस चल रही है और डाययूरेसिस हो रही है उन सब्सटेंस की वजह से जिन्होंने ADH को बंद करवाया, तो उन सब्सटेंस को आप लोग बोलोगे डाययूरेटिक सब्सटेंसेस। हाँ जी बच्चों, अगला आपका क्या हुआ, आपके जो है कुछ बेटा ऐसे सब्सटेंसेस आए जिन्होंने क्या किया, आपके ADH को सप्रेस करवा दिया, और ADH के सप्रेस होने की वजह से आपका जो है फिर से एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ वाटर जो है लॉस होता गया यूरिन के, यूरिन के, यूरिन के फॉर्म में, और आपने उन सब्सटेंसेस को क्या बोला, डाययूरेटिक सब्सटेंसेस बोला, है ना बच्चों। तो आपके डाययूरेटिक सब्सटेंस क्या थे, जैसे मैं बात करूं बेटा कुछ सब्सटेंसेस के बारे में, कुछ सब्सटेंसेस जिनको आप लोग कह रहे हो डाययूरेटिक सब्सटेंसेस, तो ये डाययूरेटिक सब्सटेंसेस जैसे आपके टी है ना बेटा, कॉफी है ना बेटा, अल्कोहल, ये सारी चीजें ये क्या करवा रही है बच्चों, ये आपके सप्रेस कर रही है। क्या कर रही है, ये आपके सप्रेस कर रहे हैं, suppress ADH, anti diuretic hormone. इन्होंने आपके ADH को सप्रेस किया। अब ADH को सप्रेस हुआ तो आपके क्या होगी बच्चों, डाययूरेसिस इंक्रीज होगी। यानी इन्होंने क्या करवाया, आपकी डाययूरेसिस को बच्चों इंक्रीज करवाया। इन्होंने आपकी डाययूरेसिस को प्रिवेंट ना कर कर उसको प्रमोट किया। वो प्रमोट कर रहे हैं आपकी डाययूरेसिस को, यानी डाययूरेसिस ज्यादा होती जा रही है, आपका वाटर निकलता जा रहा है। हाँ जी बच्चे, ये डाययूरेटिक सब्सटेंसेस आए। अगर आप लोग अब देखो क्या होता है कि अगर आप लोग अब खूब सारा इंटेक कर रहे हो इन चीजों का, आप लोग रेगुलर करते ही जा रहे हो, जैसे कि अल्कोहलिक पर्सन होता है, वो हमेशा देखो जब कोई ऐसा अल्कोहलिक पर्सन है जो हमेशा टल्ली हुआ घूम रहा है ना, उसको हमेशा लगी हुई है, वो जब भी निकल रहा है घर से बाहर अपना जो है व्यवस्था करके निकल रहा है, लेके ही चल रहा है साथ में। तो इन लोगों में क्या होता है बच्चों, अब आपके ये जो अल्कोहल वगैरह आए, उसने अल्कोहल लिया, तो अल्कोहल आने की वजह से आपका क्या हुआ बच्चों, वो जो ADH था वो सप्रेस हो गया, यानी ADH का सीक्रेशन सप्रेस हुआ, और ADH का सीक्रेशन सप्रेस हुआ तो आपके वाटर का लॉस होता गया, यानी डाययूरेसिस होती गई।
इस, इसमें बच्चों एक कंडीशन बनती है जिसको आप लोग कहते हो डायबिटीज इंसिपिडस। जी हाँ, आपकी एक डिसीज है डायबिटीज इंसिपिडस, वो यही है। यानी कि बच्चों इसमें क्या हुआ, आपका ADH का सप्रेस हुआ, ADH का सीक्रेशन जो है वो सप्रेस हुआ। ADH के सप्रेस होने की वजह से आपके अंदर जो है बच्चों जो रीअब्जॉर्प्शन चल रहा था, जिसकी वजह से आप लोग वाटर को वापस लेकर आ रहे थे, वो अब नहीं हो पा रहा है। आपका एक्सेसिव अमाउंट ऑफ वाटर का लॉस होता जा रहा है और इसी कंडीशन को आप लोग एक डिसीज के नाम से जानते हो, नाम है उसका डायबिटीज इंसिपिडस। जी हाँ, यानी इसकी वजह से बच्चों क्या हुआ, आपका ये डाययूरेटिक सब्सटेंसेस आए, इन्होंने सप्रेस कर दिया ADH को और डाययूरेसिस को ये लोग प्रमोट कर रहे हैं। और यहाँ आपकी एक डिजीज बनेगी बच्चों इसकी वजह से, जिसको आप लोग जानते हो डायबिटीज इंसिपिडस के नाम से, डायबिटीज इंसिपिडस, डायबिटीज इंसिपिडस कर दी इसने। इसको आप लोग जो है बेटा ड्रिंकर्स डिसीज के नाम से भी जानते हो, है ना। ये नॉर्मली ये जो किसमें होती है बच्चों, ये मोस्टली आपको अल्कोहलिक पर्सन में पाई जाएगी, क्योंकि वो लोग अल्कोहल कंज्यूम करते रहते हैं तो उनका जो है ADH सप्रेस हो जाता है, ADH सप्रेस तो उसमें रिलीज ज्यादा हो जाता है बच्चों, तो ये आपके ड्रिंकर्स के डिसीज के नाम से भी जानी जाती है। अगर आप लोग देखो आपके ADH का ये तो इसने रीअब्जॉर्प्शन करवाया, और ये आपने देखा कि बच्चों जब ADH नहीं आ रहा तो वो कौन से सब्सटेंसेस रिस्पॉन्सिबल थे जिन्होंने आपके ADH के सप्रेशन को कम कर दिया, सॉरी आपके ADH के सीक्रेशन को कम कर दिया, ADH को सप्रेस कर दिया, वो आपके डाययूरेटिक सब्सटेंस के नाम से जाने गए थे। उन्होंने क्या किया बच्चों, ADH को कम किया, यानी डाययूरेसिस को प्रमोट किया। और जैसे आपकी डाययूरेसिस प्रमोट हुई, आपकी एक डिसीज आ गई, आपने इसको डायबिटीज इंसिपिडस के नाम से जाना। अगर ये कंडीशन हो रही है जब आपका बच्चों ADH नहीं आ रहा है, लेकिन इससे पहले था कि ADH चल रहा था आपका, जब आप लोग बच्चों ये देख रहे थे इसमें आपका ADH चल रहा है, और अगर मैं बात करूं कि आपके ADH का क्या इफेक्ट पड़ेगा बॉडी में, अगर आपका ADH आ रहा है तो ये ADH एक तो बच्चों क्या करवा रहा है, ये आपका जो है वाटर का रीएब्जॉर्प्शन करवा रहा है। अगर मैं इस वाटर के रीएब्जॉर्प्शन की वजह से देखूं तो आपके ब्लड में बॉडी पर क्या इफेक्ट पड़ रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, और आपके NEET में लगभग यहां से क्वेश्चन आता ही रहता है। वो आपको पूछते ही रहते हैं कि अगर बच्चों ADH आया तो क्या होगा, है ना, अगर ADH है तो ब्लड का क्या होगा, ADH है तो यूरिन का क्या होगा, ADH है तो ऑस्मोलिटी क्या होगी, ब्लड की ऑस्मोलिटी क्या होगी, ये सारी बातें पूछते रहते हैं। इसको आप लोगों को एक बात याद रखनी है बच्चों, आप एक, एक लाइन याद रखेंगे और आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व कर दिए जाएंगे। ADH से जो भी क्वेश्चन आएगा वो सॉल्व होगा यहीं से। आप लोग ध्यान से सुने, आपसे जब भी ADH के बारे में कोई क्वेश्चन पूछा जा रहा है, आपको एक बात याद रखनी है कि ADH का क्या काम है बच्चों। आपके नेफ्रॉन के अंदर, आपके नेफ्रॉन के अंदर जो यूरिन बह रही है, जो यूरिन बच्चों फ्लो कर रही है आपके नेफ्रॉन के अंदर, ध्यान से सुनेंगे बच्चों, आपके नेफ्रॉन के अंदर जो यूरिन बह रही है, जो यूरिन फ्लो कर रही है, ADH आएगा, ADH क्या करेगा, आपकी नेफ्रॉन के अंदर बह रही यूरिन में से पानी निकालेगा और ब्लड में डालेगा जब बॉडी में पानी की कमी होगी। एक और बार अगर आपसे बोला जाए बच्चों कि आपका जो ADH है वो किस तरह काम कर रहा है, तो ADH का काम था कि नेफ्रॉन में बह रही यूरिन में से वाटर को निकालकर ब्लड में डालेगा जब ब्लड में वाटर की कमी होगी। यानी ADH ने क्या किया, आपकी यूरिन से वाटर निकाला और ब्लड में वाटर डाल दिया, और यहां से आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। अगर जैसे मैं इधर बात करूं आपसे बच्चों कि अगर वो आपसे पूछता है, उसने आपसे बोला कि ये बताओ कि अगर आपकी बॉडी में बच्चों ADH है, आपकी बॉडी में बच्चों ADH है, तो मुझे ये बताओ कि आपका बीपी कम या ज्यादा। अगर ADH है तो बीपी कम या ज्यादा, वो लाइन याद करेंगे कि इसने क्या किया, आपके जो नेफ्रॉन में यूरिन बह रहा था उसमें से पानी निकाल के ब्लड में डाला। अगर यूरिन में से पानी निकला, ब्लड में पानी आया, मतलब ब्लड का जो है बच्चों वॉल्यूम इंक्रीज हुआ, और वॉल्यूम इंक्रीज हुआ तो बीपी इंक्रीज हुआ। यानी ADH के आने की वजह से आपका बीपी क्या हुआ, आपका बीपी बच्चों इंक्रीज हुआ। अगर वो आपसे पूछता है कि जो ब्लड की बच्चों ऑस्मोलैरिटी है उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, क्या पड़े इफेक्ट पड़ेगा। अगर ADH आया तो यूरिन में से पानी निकाल के ब्लड में डाला, अब ब्लड में पानी डाला तो ब्लड का वॉल्यूम बढ़ रहा है, तो ब्लड कंसंट्रेट होगा या फिर डाइल्यूट होगा, ब्लड डाइल्यूट होगा। और अगर ब्लड डाइल्यूट हुआ तो उसकी ऑस्मोलैरिटी क्या हुई, डिक्रीज हुई, ऑस्मोलैरिटी इसकी डिक्रीज हो गई। ये लो, अगर वो आपसे बोल रहा है बच्चों आपका ब्लड का वॉल्यूम, आपका ब्लड का वॉल्यूम अगर यूरिन में से पानी निकल के ब्लड में डाला जा रहा है तो वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, तो ब्लड का वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है ये। आपसे पूछा जाए यूरिन का वॉल्यूम कि आपका जो बच्चों ADH का इफेक्ट है वो यूरिन के वॉल्यूम पर क्या इफेक्ट डाल रहा है, तो यूरिन का वॉल्यूम बच्चों ये क्या करेगा, ये यूरिन के वॉल्यूम को कम कर देगा। कैसे? क्योंकि इसने यूरिन में से वाटर निकाला और ब्लड में वाटर डाला, तो अगर यूरिन में से वाटर निकला तो यूरिन का वॉल्यूम कम हो गया। जी बिल्कुल सही, चलो यूरिन का वॉल्यूम कम करेगा। अगर ये, अगर आपसे बोला जाए दो स्टेटमेंट कि एक ADH आपके यूरिन को कंसंट्रेट कर रहा है, अगला स्टेटमेंट कि आपकी यूरिन को डाइल्यूट कर रहा है, कौन सा स्टेटमेंट सही है? जी बच्चों ये आपकी यूरिन को कर रहा है कंसंट्रेट। जी हाँ, आपकी यूरिन को करेगा कंसंट्रेट। कैसे? क्योंकि इसने नेफ्रॉन में बह रही यूरिन में से पानी को निकाला और जैसे ही पानी निकला तो वहां का वॉल्यूम कम हुआ, तो उसकी ऑस्मोलैरिटी इंक्रीज, यानी कि वो कैसा हो गया बच्चों, वो कंसंट्रेट हो गया। तो यानी कि आपके यूरिन को क्या करेगा बच्चों, अगर आप लोग बात करें यूरिन को करेगा ये कंसंट्रेट करेगा यूरिन को, यूरिन को ये कंसंट्रेट करेगा। बहुत बढ़िया। अगर आपसे पूछा जाए कि ADH बीपी इंक्रीज करेगा, आपसे पूछा जाए कि ADH बच्चों ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज करेगा, यूरिन वॉल्यूम डिक्रीज करेगा, या यूरिन की कंसंट्रेट कंसंट्रेट करेगा या डाइल्यूट करेगा, ये कंसंट्रेट करेगा, ब्लड की ऑस्मोलिटी ये डिक्रीज करेगा। आपकी जीएफआर पर इसका क्या काम रहेगा? अगर आपसे पूछा जाए कि ADH बच्चों जीएफआर पर क्या काम कर रहा है, जीएफआर जो यहां आपका बच्चों एक मिनट में जो फिल्ट्रेट बन के रेडी हो रहा था उसको आप लोग जीएफआर के नाम से जान रहे थे। और ये जीएफआर पर इसने क्या इफेक्ट डाला बच्चों, ये आपके जीएफआर को इंक्रीज करेगा, क्योंकि इसने ब्लड के वॉल्यूम को इंक्रीज किया और ब्लड का वॉल्यूम इंक्रीज हुआ तो बच्चों क्या हुआ, आपका वॉल्यूम इंक्रीज होने पर आपका बीपी, बीपी भी इंक्रीज हुआ, आपका बीपी इंक्रीज हुआ तो आपका ब्लड बच्चों किडनी के पास ज्यादा ब्लड फास्ट पहुंचेगा, और वहां अगर किडनी के पास ज्यादा ब्लड आ रहा है, जल्दी जल्दी ब्लड आ रहा है, तो आपका ज्यादा ब्लड फिल्टर हो जाएगा कम टाइम में, और आपका ज्यादा फिल्ट्रेट बन के रेडी होगा। यानी कि आपका जो बच्चों आरपीएफ था, रीनल प्लाज्मा फ्लो, वो भी इंक्रीज हुआ है ना बच्चों। अगर वो इंक्रीज हुआ तो आपका फिल्ट्रेट भी इंक्रीज हुआ, और फिल्ट्रेट की अमाउंट इंक्रीज हुई तो आपका जीएफआर भी इंक्रीज हुआ। तो ये आपके ADH के इफेक्ट थे। यानी कि ADH बच्चों आपका सिंथेसाइज हो रहा है हाइपोथैलेमस से, रिलीज हो रहा है आपका पिट्यूटरी ग्लैंड से। क्या कर रहा है ये, ये आपके डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट से वाटर का रीएब्जॉर्प्शन करवा रहा है, ब्लड के वॉल्यूम को इंक्रीज कर रहा है, यूरिन के वॉल्यूम को डिक्रीज कर रहा है, ब्लड की ऑस्मोलिटी डिक्रीज कर रहा है, यूरिन को कंसंट्रेट कर रहा है, बीपी को बढ़ा रहा है, जीएफआर को बढ़ा रहा है। ये सारे आपके क्या रहेंगे, ADH के फंक्शन रहेंगे। अगर ADH नहीं है, बॉडी में ADH नहीं है, तो एक्सेसिव यूरिन का फॉर्मेशन हो रहा है, डायबिटीज चल रही है, यानी ADH के एब्सेंस में डिसीज कौन सी, आपकी डायबिटीज इंसिपिडस डिसीज होगी। आपके ADH का ब्लड वेसल्स पर क्या इफेक्ट है, आपके ADH का ब्लड वेसल्स पर कॉन्ट्रैक्टरी इफेक्ट है। ये ब्लड वेसल्स को बच्चों प्रेस कर रहा है, और अगर ब्लड वेसल्स को प्रेस किया तो भी आपका बीपी इंक्रीज हो रहा है, यानी कि ये ओवरऑल देखें तो बीपी को बढ़ाने में बढ़ाने में काम कर रहा है। ये सीक्रेट कैसे हुआ, ये सीक्रेट हुआ हाइपोथैलेमस में प्रेजेंट ऑस्मोरिसेप्टर के एक्टिवेट होने के बाद में। ये सारी कहानी आपकी ADH के बारे में, आपकी ADH की कहानी सारी, कहां से आया, किस तरह काम किया, इसका ब्लड पे क्या इफेक्ट था, इसका यूरिन पे क्या इफेक्ट था, है ना बच्चों। आशा करता हूं आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी ADH के बारे में, जो भी आपको पढ़ाया गया वो आपको सब कुछ समझ में आया होगा, है ना बच्चों। Thank you.